So guys welcome back once again, मैं हूं अभिषेक और आज हम बात करेंगे क्लास टेंथ वालों के लिए। तो भाई साहब यहाँ पर पहले तो इसको ध्यान से देखो और देख पा रहे हो दोनों ही बुक क्लास टेंथ की और एनसीईआरटी बुक है। इससे आपको एक गुड न्यूज मिलने वाली, पता है क्या गुड न्यूज ये है कि आपका जो सिलेबस है ना वो बहुत कम कर दिया गया, इतना कम कर दिया गया कि आपकी जो पहले बुक थी वो कुछ इस तरीके की हुआ करती थी और अब जो बुक हुई है ना वो कुछ इस तरीके की है। देख पा रहे हो कितनी पतली हो गई, ये मोटी से पतली हो गई है। मतलब यह है कि बहुत सारे चैप्टर हटा दिए गए, बहुत सारी चैप्टर के अंदर की एक्सरसाइज भी हटा के ये बुक नई वाली बनाई गई है, देख पा रहे हो। तो इससे ये पता चला कि CBSE ने आपके लिए मैथ या हर एक चैप्टर इजी बना दिया है। बट अगर आपको मैथ इजी से भी आसान करनी है ना तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि इस चैनल पे हर एक एक्सरसाइज के हर एक क्वेश्चन एक्सप्लेन किए जाते हैं बहुत ही डीपली, ठीक है। अगर आप उस वीडियो को एक बार देखोगे ना भाई साहब तो आपको मैथ इजी से भी आसान लगने लगेगी, चेक करके देखो। तो चलो बात करते हैं उन बच्चों की जिन बच्चों के पास ये वाली बुक है, मोटी वाली। अगर आपके पास ये वाली बुक है और आप वो नहीं खरीदना चाहते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उस, इस बुक के अंदर भी वही सारे चैप्टर है जो आ रहे हैं, बट आपको पता नहीं है कौन से चैप्टर आ रहे हैं, कौन से नहीं आ रहे, कौन सी एक्सरसाइज आ रही है या नहीं आ रही, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम आपको इसी बुक से बता देंगे कि कौन सी एक्सरसाइज और कौन से चैप्टर आ रहा है। और अगर आपने नई वाली बुक खरीद ली ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इससे आराम से पढ़ो क्योंकि इसमें वही चैप्टर है जो आ रहे हैं। तो चलो देखते हैं कौन से चैप्टर आ रहे हैं और कौन से चैप्टर नहीं आ रहे। वेल गाइस, अब हम लोग देखते हैं कि जो हमारे पास पुरानी वाली बुक है ना, उस बुक से कौन-कौन से चैप्टर और उन चैप्टर की कौन-कौन सी एक्सरसाइज हटा दी गई, ठीक है। तो चलो यहाँ पर जो हमारे पास पहला चैप्टर है वो है रियल नंबर, और रियल नंबर में जो पहले ही एक्सरसाइज है या फिर बोलो पहला ही टॉपिक है वो है यूक्लिड डिवीजन लेमा। ये पूरी तरह हटा दिया गया, इस बार इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके नहीं आएंगे। देखो जो भी एक्सरसाइज हटाई गई है या फिर चैप्टर हटा दिए गए ना, उसके आगे हमने क्रॉस लगा रखा है और जो जो आ रहा है उसके आगे हमने टिक लगा रखा है, ठीक है। जिसमें टिक लगा है वो आएगा, जिसमें नहीं लगा है वो नहीं आ रहा। अब यहाँ पर जो दूसरा आपको टॉपिक दिख रहा है the fundamental theorem of arithmetic, ये आ रहा है। रिविजिटिंग इरेशनल नंबर ये भी आ रहा है। Revisiting rational number and their decimal expansions ये नहीं आ रहा है, ठीक है। क्लियर हो गया। तो इस रियल नंबर में सिर्फ दो टॉपिक है, revisiting irrational number, the fundamental theorem of arithmetic, ये आ रहा है। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं, ये है पॉलिनोमियल। इसमें हमारे पास geometrical meaning of zeros of polynomial आ रहा है, relationship between zeros and coefficient of polynomial ये भी आ रहा है। यहाँ पर डिवीजन एल्गोरिदम फॉर पॉलिनोमियल्स ये नहीं आ रहा है। क्लियर है। सिर्फ ये वाला जो टॉपिक दिख रहा है ना, इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो नहीं आएंगे। अगर आपको दिख रहे हैं तो उन्हें मत करना। क्लियर। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है वो है pair of linear equation in two variable, और इसका जो पहली ही टॉपिक है, पहला एक्सरसाइज है ना, pair of linear equation in two variable, ये हटा दी गई है। अब यहाँ पर graphical method of solution of pair of linear equation ये दिया गया है, और sorry algebraic method of solution of pair of linear equation ये है, ठीक है, ये दोनों है और ये हटा दिया गया और ये दोनों भी है और यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड ये भी हटा दिया गया। क्लियर हो गया इतनी बात? चलो आगे बढ़ो। हाँ, और यहाँ पर 3.5 है ना, ये भी हटा दिया गया। ओके, अब यहाँ पर जो नेक्स्ट चैप्टर है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और इसमें जो पहला हमारे पास एक्सरसाइज दी गई ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये आ रही है। अब इसकी अगली एक्सरसाइज देखते हैं तो यहाँ पर 4.3 है, ये भी आ रहा है, solution of quadratic equation by fraction, ठीक है, सॉरी फैक्टराइजेशन ये आ रहा है। यहाँ पर 4.5, सॉरी 4.4 नहीं आ रहा है, यहाँ पर नेचर ऑफ रूट ये आ रहा है। अब देखो एक चीज़ यहाँ पर आपको क्या याद रखना है, अगर हम नए बुक और पुराने बुक में कंपेयर करेंगे ना तो एक्सरसाइज जो है ना वो अलग दिखेगी। जैसे कि अगर हम बात करें, ये देखो नेचर ऑफ रूट दिख रहा है 4.5 में, ठीक है, और अगर नए बुक में आप देखोगे ना तो नए बुक में आपको दिखेगा 4.4 में। समझ रहे हो हम क्या कह रहे हैं कि एक्सरसाइज अलग अलग लिखी होंगी, एक्सरसाइज 1.1 होगा, है ना, इसमें अगर 1.1 होगा तो इसमें 1.2, 1.3 हो सकता है, बस इतना ही डिफरेंस है। अंदर का क्वेश्चन मटेरियल सब कुछ सेम आपको मिलेगा। क्लियर हो गया? अभी भी आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लेना, क्योंकि इस वीडियो के बाद आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगी सीधे सोल्यूशन पे। आरएस का भी सोल्यूशन हम देंगे और एनसीईआरटी का भी देंगे और हो सकेगा तो हम आरडी का भी दे देंगे। क्लियर? तो यहाँ पर जो क्वेश्चन, चैप्टर 5 है उसमें आ जाओ। चैप्टर 5 अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में हर एक एक्सरसाइज, हर एक टॉपिक आएगा, कुछ भी हटाया गया नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर चैप्टर 6 है, इसका नाम है ट्रायंगल्स और इसमें सब कुछ आ रहा है और सिर्फ एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल नहीं है और पाइथागोरस थ्योरम नहीं है, सिर्फ ये दो टॉपिक हटा दिए गए हैं, 6.5 और 6.6 हट गया है और सब कुछ है इसमें। अब यहाँ पर नेक्स्ट चैप्टर है ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, इसमें आ रहा है डिस्टेंस फॉर्मूला और सेक्शन फॉर्मूला सिर्फ आ रहा है, ठीक है, ये दोनों ही आएंगे। और यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रायंगल ये नहीं आ रहा है इसमें, गॉट इट। अब नेक्स्ट चैप्टर में आ जाओ, ये इंट्रोडक्शन टू ज्योमेट्री है, ठीक है, sorry sorry introduction to trigonometry है, ज्योमेट्री नहीं ट्रिग्नोमेट्री है। इसमें ट्रिग्नोमेट्री रेशियो आ रहा है, trigonometry ratio of some specific angle आ रहा है, इसमें सिर्फ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हटा दिया गया है और ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी ये कर दिया गया, इजी बना दिया गया। कॉम्प्लीमेंट्री थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड, हल्का सा, बिल्कुल बिल्कुल इत्तू सा है, इत्तू सा टफ सा बस, और ये सब तो बहुत ईजी है। चलो इतना बात समझ में आ गया आपको। चलो अब आते हैं 9 वाले में, जो चैप्टर 9 है। 9 में क्या है, सम एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री है। इसमें, अ, हाइट एंड डिस्टेंस तो पूछा ही जाएगा, बस ये तो है ही, ठीक है। ओके, इंट्रोडक्शन तो है, कुछ नहीं इसमें, कुछ भी मान लो नहीं हटाया है, सिर्फ हाइट एंड डिस्टेंस इसमें है। ओके, अब यहाँ पर दिख रहा है सर्कल, ठीक है, सर्कल में भी सब कुछ आ रहा है, कुछ भी नहीं हटाया गया है, टेंजेंट भी है, नंबर ऑफ टेंजेंट है, ये दोनों ही सर्कल में आएंगे आएंगे। क्लियर हो गया।
ओके, अब यहाँ पर है कंस्ट्रक्शन, ये जो चैप्टर ना 11 वाला, ये पूरी तरह हटा दिया गया, ये बिल्कुल भी आएगा नहीं, तो इसको छूना ही नहीं, छूना क्या इसकी तरफ देखना ही नहीं, हमें उससे मतलब ही नहीं जो हमारे सिलेबस में है ही नहीं, सिंपल सी बात है। आउट ऑफ सिलेबस जो भी चीज़ है उसको हम लोग नहीं देखने वाले हैं। अब यहाँ पर area of related, area related to circle है ना, इसमें हमारा perimeter and area of circle नहीं आ रहा है, और area of combination of plane figure ये भी नहीं आ रहा है, सिर्फ आ क्या रहा है area of section and segment of a circle ये आ रहा है, ठीक है, area of sector and segment of a circle, sector and segment आ रहा है सिर्फ, क्लियर है, और ये दोनों नहीं आ रहे हैं, गॉट इट। अब यहाँ पर चैप्टर जो 13 है ये है सरफेस एरिया ऑफ वॉल्यूम, इसमें हमारे पास surface area of combination of solids आ रहा है, volume of combination of solids आ रहा है, और यहाँ पर हमारे पास 13.4 और 13.5 ये दोनों हमारे नहीं आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाओ 14 में, 14 में देखो मीन आ रहा है, मोड आ रहा है, और क्या है हमारे पास मीडियन, ये तीनों आ रहे हैं, मतलब हमारे पास जो चैप्टर 14 है ना ये पूरा आ रहा है, इसमें कुछ भी हटाया गया नहीं है। अब यहाँ पर चैप्टर 15 दिख रहा है ना, इसमें भी सब कुछ आ रहा है, प्रोबेबिलिटी है ही, <coughs> सॉरी, तो प्रोबेबिलिटी आ रहा है, तो इतना ही कुछ है और कुछ भी नहीं। मतलब ये कि यहाँ पर जो एक पूरी तरह चैप्टर हटा दिया गया कंस्ट्रक्शन वाला, ठीक है, और किसी हर चैप्टर से कोई ना कोई एक्सरसाइज हटा दी गई, इतना ही कुछ था। और बाकी की जो सोल्यूशन है ना एक्स रियल नंबर के नए बुक से हम आपको देंगे नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको ना वीडियो, अ, इसी तरीके की पूरी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सोल्यूशन चाहिए तो आप ज़रूर आओ इस चैनल पे सब्सक्राइब करके देखो, दो चार वीडियो को एक बार ध्यान से देखो, अगर अच्छा ना लगे तो कमेंट करके बता देना और अनसब्सक्राइब मार देना, बस इतना करना है आपको, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में।